Hello friends, Neighbor Sunshine ये एक Oscar winning short movie इस वीडियो में आपको आज में explain करने वालो ये बहुत ये अच्छी movie है और एक listen के साथ आती है जो जली शुरू करते है movie start होती है और हमें एक apartment कई गई है यहां mother और father होती है इन्हें बहुत सारे बच्चे होती है जब बहुत रात हो जाती है तो बच्चों ने दिन बार जो भी मेस की थी ये सब मदर साफ करी होती है फादर बच्चों को सला कर वापस आ जाता है ये दोनों फिर अपने dinner table पर relax होने के लिए बैठते है इनकी dinner table के पास एक बड़ी सी window होती है इस window से वो दूसरे building की windows देख सकते है जब इस window से वो देखते है तो वहाँ उन्हें एक couple दिखता है एक दूसरे के साथ intimate हो रहे है मदर केती कि ये क्या कर रहे है मैं नहीं देख सकती है और वो interested हो जाती है और देखने लग जाती है फादर भी बहुत ही interest से देख रहा होता है तो वो कहती ही कि drool करना burn करो वो बोलती कि क्या इन्हें पता भी नहीं है कि हम सब ये देख सकते है फादर कहता है कि वो अपने apartment का inauguration कर रहे है हमें light burn कर देनी चाहिए ये भी उसे कहता है मदर कैती कि हम तो ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे है हमें क्यों light burn करने है वो अपना mind change कर दिये है और light burn कर वो ही बेट जाती है अब हमें दिखता है कि थोड़े दिन गुजर चुके है मदर अपने बच्चों को बाहर घुमा कर लाती है और फेसे घर आती है जो फादर होता है वो खिड़की में बेटकर ही अपना काम कर रहा होता है मदर और फादर की यहां fight हो जाती है वो कहती है कि तो हमेशा उन्हें ही देखती रहते हो इन दोनों में insecurities होती है इन्हें बच्चे हो चुके यह 30 में है तो एक दुसरे के साथ वो इतना जादा connection नहीं बना पाते है मदर उस पर जीट कर बोलती है कि तुम घर में कुछ भी ध्यान नहीं देते बच्चो का सब ख्याल वेगरा भी मुझे ही रखना पड़ता है उन्हें बाहर भी मुझे ही लेकर जाना पड़ता है तुम सिर्फ अपनी दुर्बिन लेते हो और किड़के से जागते रहते हो फादर ने उसकी बर्ड़े के लिए दुर्बिन मंगवाई होती है फादर कहता है कि सिर्फ मैं ही नहीं हूँ जो उन पर हमेशा ध्यान रखता है तुम भी हमेशा उनने देखती रहती हो अब वो कपल पर चिट गई होती है वो कहती है यह क्या इनने कर्टन्स के बारे में नहीं पता है या कोई उनने देख सकता है इनकी भी इनने शब नहीं है हमेशा है पार्टी करते रहते है येवी मदर फादर देखते है इने बहुत ही जेलस महसूस होता है इनकी जो लाइफ है ये बहुत ही stable है अपने ब cockpit है इनकी फैमिली है पर फिर भी इने अपनी जो ट्रेंटी स है जिस तरह से वो हो एंजॉय करते थे उस तरह से वो कभी भी एंज्वा नहीं कर पाते इससे उन्हें दूख होता है फादर फिर मदर को पास बुलाता है उसे हाग करता है जब इनके घर क्रिस्मस भी होता है तो फिर भी यकी बाहर नहीं जा पाते है घर को यह डेकोरेट कर रहे थे और जैसा इनका रूटिन होता है यह रात में इनने सब को साफ हगरा करना पड़ता है इसी तरह से मदर आज साफ भी कर रहे होती है मदर फिर से नेबर के याँ देखती है तो वहाँ पार्टी चल रहे होती है नेक सिन में हमें यह फैमिल ब्रिकफास करती है यह देख रहा होता है अब यह जो फादर है यह नेबर्स पर हमेशा नजर नहीं रखता जब रात होती है तो मदर को ही लगता है कि उसे देखना चाहिए यह नेबर क्या कर रहे है यह फादर की दुरभीन ले थी है उसे देखने लग जाती है इस वाइफ ने अपने हस्बंड को कहा था यह तो में responsibility लेनी चाहिए अपने बच्चों को घुमा कर लाना चाहिए तो उसका हस्बंड अब यही कर रहा होता है वो बहार जाता है और अपने बच्चों को कैमपर लेका जाता है अब वो खिड़गी के पास भी नहीं दीखता आज जब रात हो जाती है तब मदर को नीन नहीं आ रही होती वो फिर बैलकनी में जाती है और फिर से अपनी दूर्बीन से देखने लग जाती है वो देखती है कि जो उसके नेबर से उसकी जो वाइफ है वो अपने हस्बन को कॉंसोल कर रही है यहाँ कुछ प्रावलम हो चुका है यह उससे पता चल जाता है यह जो नेबर्स होते हैं बहुत दिन तक घर पर नहीं होते थोड़ी दिन बाद जब एक घर पर वापस आ जाते हैं तो as a general curiosity फादर मदर से बोलता है उसके mother and father आये है वो पेड़ पर होता है वो अपने नेबर के लिए वरी करती है राद में फिर एक बार जब वो खिड़के से देखती है तब उसे मालूँ होता है कि जो नेबर था वो मर चुका है नेबर की wife रो रही है इसे बहुत ही बुरा लगता है और अगली building में वो देखने के लिए चली जाती है नेबर की body, hospital में जा रही हूती है नेबर की wife जोती है, उसके पास ही आ जाती है मदर उसे console करना चाती है, उसे कूछ बोलना चाती है उसे कुछ बोलनी पाती तो नेबर की जो wife होती है, वो ही बोलती है मैं तुम्हें चांदती हूँ, हमारे अपार्मेंट से, तुम्हारे अपार्मेंट दीखती है तुम वही हो, जिसके तीन बच्चे है, तुम्हारा आजबर्ण है वो कहती ही कि तुम्हें आजब लगेगा पर में और मेरे पती हम दो उना हमेशा तुम्हें देखते रहते थे तुम्हारे बज्चे बहुत ही क्यूट है तुम्हारे जो फैमिली है ये कितनी बड़ी आए अब ये नेबर की वाइफ रोने लग जाती है और मदर उसे सहारा देती है रात में हमें मदर घर पर दिखाए गई है और अशे अब अपनी फैमिली के बारे में एक नया परस्पेक्ट्व मिल चुका है हमेशा दुसरे के लाइफ में जागते हमारे पास जो है उसे हम अप्रिशेट नहीं करते एक ब्यूटिफल मैसेज ये मूवी देकर जाती है जो नेबर थे उन्हें लगता था कि उनकी भी इतनी अच्छे फैमिली होनी चाहिए क्योंकि उनके पास फैमिली नहीं थी जो मदर और फादर थे उन्हें जो फ्रीडम नेबर के पास था वो नहीं था और फिर से जैसे वो ट्वेंटीज में थे वैसे नहीं जी सकती थे उनकी लाइफ स्टेबल हो चुकी थी पर कभी कभी उने भी मजा करना था यह दोनों एक दूसरे से जलते थे पर अपनी लाइफ कितनी परफिक्ट है एक दूसरे को गभी पता नहीं था जब नेबर मर चुका है तो मदर को अपना परस्पेक्ट्व मिल जाता है कि उसके पास जो है वो कितना वैल्यूबल है पेस्ट लेशन के साथ यह मूवी एंड हो चाती है इस बार मैंने एक नया एक्स्प्रिमेंट किया है इसमें मैं शॉर्ट मूवीज को एक्स्प्रिमें करना चाता हूँ अगर आपको और भी ऐसे वीडियो चाहिए होगी तो प्लीज कोमेंट में बता दीजेगा यानि कि मैं और भी शॉर्ट मूवीज पर वीडियो बनाता रहूँ अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजे बहुत सारी मूवीज में लेकर आता रहता हो तो इसलिए आप सब्सक्राइब भी कर दीजेगा बेल नोटिवेशन आइकोन भी दबा दीजे इननी कि आप कुछ भी मिस ना कर पाए हम फिर से मिलेंगे और एक नई मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और अप अपने आपका खैल रखिये